हेलो एवरीवन अभी हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं क्वेश्चन पेपर नंबर थ्री का सेक्शन सी ठीक है? अगर मैं सेक्शन सी की बात करूँ तो सेक्शन सी में फ़र्स्ट क्वेश्चन क्या देके रखा है? Solve the pair of linear equation by substitution method हमको यहाँ पे दो इक्वेशन देके रखे, इक्वेशन ये रहा और एक हमको इक्वेशन ये देके रखा है। इसको हमको सॉल्व करना है सब्सटीट्यूशन मेथड के ऊपर, ठीक है? ओके तो इक्वेशन क्या देके रखा है हमको? Zero two x plus zero three y equal to one point three और एक हमको देके रखा है zero point four x plus zero point five y equal to two point three, ठीक है? अब यहाँ पे देखना, अगर मैं पॉइंट हटाऊँ तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? टेन। यहाँ पर क्या आ जाएगा? टेन, ठीक है? यहाँ पर क्या आ जाएगा? टेन। यहाँ पे देखो पॉइंट हटाया क्या आ गया? टेन पॉइंट टेन हट के यहाँ पे आ गया आ गया टेन आ गया, ठीक है? पॉइंट के बाद एक नंबर है ना तो क्या नीचे क्या आ जाएगा? नॉर्मली टेन आ जाएगा। तो ऊपर क्या देखो यहाँ बच्चा, यहाँ पे अब देखो एलसीएम लूँगा तो एलसीएम क्या आएगा नीचे? टेन आएगा, ऊपर क्या बचा? Two x plus three y equal to, मैंने कट किया है, ठीक है, है एक्चुअली में थर्टीन अपॉन टेन, ठीक है। यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, फोर एक्स एलसीएम आएगा ten plus five y equal to, यहाँ मैंने पॉइंट कट किया है, यहाँ पे थ्री टू पॉइंट थ्री था तो ये पॉइंट कट किया ओनली बस, ठीक है। यहाँ पे क्या आ जाएगा ट्वेंटी थ्री बाई टेन, ये टेन से ये टेन कैंसिल, ये टेन से ये टेन कैंसिल, ये मान लेते हैं इक्वेशन नंबर वन, ये मान लेते हैं इक्वेशन नंबर टू। अब इसको हम सॉल्व करें, फिर हमने क्या किया, उसको सिंप्लीफाई किया इक्वेशन को, ये हमने सिंप्लीफाई कर लिया, अब सॉल्व करने जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो टू एक्स को यहीं पे रहने दो, थर्टीन, ये थ्री वाई प्लस में आया क्या हो जाएगा माइनस थ्री वाई, एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी thirteen minus three y upon में आ जाएगा टू, ठीक है, क्या क्या मल्टीप्लाई में यहाँ क्या हो जाएगा डिवाइड, तो एक्स की वैल्यू ये आई। अब क्या करेंगे, इसको हम पुट करेंगे सेकेंड वाले इक्वेशन में, तो ये क्या हो जाएगा फोर, देखो यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या आई हमारे पास thirteen minus three y upon में two plus five y equal to twenty three. और इसको हम सॉल्व करते हैं, देखो पहले वाले इक्वेशन से हमने x की वैल्यू निकाली, इसको हमने पुट किया सेकंड वाले इक्वेशन में, ठीक है। अब फोर थर्टीन का कितना हो जाएगा आपका fifty two minus four three ज़ा ट्वेल्व वाई अपॉन में आ गया two plus five y equal to twenty three, ठीक है। अब सॉल्यूशन देखना, यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे कुछ नहीं मतलब आएगा वन। अब इसका एलसीएम क्या हो जाएगा, यहाँ पे एलसीएम आएगा टू, ये यहाँ पे क्रॉस होगा तो क्या हो जाएगा fifty two minus twelve y रहेगा, ये यहाँ पे क्रॉस होगा तो क्या हो जाएगा plus ten y equal to में क्या आ गया ट्वेंटी थ्री, ठीक है। अब मैं इसको रफ कर रहा हूँ पूरे को, आप देख लेना, ठीक है, लिख लेना इसको अच्छे से। अब सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे देखो ये टू डिवाइड में आया क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई, तो ये क्या हो जाएगा फिफ्टी टू। अब यहाँ पे देखना ये माइनस ट्वेल्व और ये प्लस टेन है, तो क्या आएगा माइनस टू वाई, और ये चला गया यहाँ मल्टीप्लाई में, तो ट्वेंटी थ्री इंटू टू कितना हो जाएगा फोर्टी सिक्स, मैंने डायरेक्ट ही लिख दिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ध्यान से, फिफ्टी टू है, ये क्या है, यहाँ प्लस में आया क्या हो जाएगा, माइनस फोर्टी सिक्स, ये माइनस में आया क्या हो जाएगा, प्लस टू वाई, ठीक है। अब फिफ्टी टू में से फोर्टी सिक्स है, कितना बचेगा मेरे पास, बचेगा सिक्स, कितना बचेगा, सिक्स, ठीक है। यहाँ पे टू वाई, वाई को यहीं पे रहने दो, सिक्स, यहाँ पे टू मल्टीप्लाई आया क्या हो जाएगा, डिवाइड, तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, थ्री। अब जो वाई की वैल्यू थ्री आई ना, हम यहाँ पुट करेंगे, हमको एक्स की वैल्यू मिल जाएगी थर्टीन माइनस थ्री, वाई की वैल्यू कितनी आई है, थ्री, अपॉन में आ गया टू, ये क्या हो गया thirteen, three into three nine, upon में टू, फोर बाई टू, कितना आ गया आंसर टू। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, एक्स की वैल्यू आ गई टू, तो एक्स का आंसर आएगा आपके पास टू, वाई की वैल्यू आएगी आपके पास थ्री, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, समझना ध्यान से। The larger of two supplementary angles exceed, मतलब ज़्यादा, the smaller by eighteen degree, मतलब ऐसा बोल रहा है सिंपली, ठीक है, कि दो सप्लीमेंट्री एंगल है, एक क्या है बड़ा है, एक क्या है छोटा है। सप्लीमेंट्री एंगल मतलब क्या होता है, उसका सम कितना होता है, वन एटी होता है। तो हम समझते हैं ध्यान से, ठीक है। पहले है ना हमको लार्जर वाला पता ही नहीं है, तो हम क्या मान लेंगे, लेट्स जो लार्जर एंगल है, ठीक है, जो लार्जर एंगल है उसको हमने क्या मान लिया, बी एक्स, और स्मॉलर को क्या मान लेते हैं हम, स्मॉलर को मान लेते हैं, स्मॉलर एंगल को बी वाई, ठीक है, ये ध्यान में रखना। तो यहाँ पे पहले क्या बात किया है हमसे, क्वेश्चन समझो ध्यान से। ऐसा बोला है कि जो लार्जर वाला है सप्लीमेंट्री एंगल का वो क्या है, स्मॉलर से 18 ज़्यादा है, ठीक है, फाइंड देम। तो हमने क्या किया, ना हमको लार्जर पता है ना हमको स्मॉलर पता है, तो हमने क्या किया, लार्जर को एक्स माना, स्मॉलर क्या मान लिया, वाई मान लिया, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, क्या बोला, लार्जर वाला क्या है, स्मॉलर से 18 ज़्यादा है। देखो ये लार्जर वाला एक्स इक्वल टू ये वाई वाला क्या हो गया, स्मॉलर से, ये 18 क्या है ज़्यादा, प्लस तो क्या हो गया ज़्यादा, ठीक, कितना ज़्यादा है, 18 ज़्यादा है। ये हमारा इक्वेशन फॉर्म हुआ, पहला इक्वेशन। अब दूसरा इक्वेशन कहाँ से मिलेगा, सिंपल सा सप्लीमेंट्री एंगल है ना, तो उसका सम कितना होता है, 180 होता है, मतलब दोनों एंगल का सम कितना होगा हमारा 180। ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर टू। अब हमको दोनों एंगल फाइंड करने, तो सिंपली समझो, अब यहाँ पे क्या करेंगे, देखो ये इक्वेशन टू को ऐसे ही रहने दो, इक्वेशन वन में क्या करते हैं, ये एक्स है ना, ये वाई प्लस में आया क्या हो जाएगा, minus y equal to eighteen, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये प्लस से माइनस कैंसिल, एक्स और एक्स क्या हो गया, टू एक्स, ये कितना हो गया 180 और ये 18 कितना हो जाएगा 198, ठीक है। तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी 198 बाई टू, इसको सॉल्व करोगे कितना आंसर आएगा, डिवाइड करने पे आंसर आ जाएगा 99, ठीक है। अब 99 मिल गया हमको, मतलब जो लार्जर एंगल था वो कितना होगा हमारा 99 डिग्री होगा। अब स्मॉलर फाइंड करने क्या करना पड़ेगा, ये वाला इक्वेशन हम उठाते हैं, इक्वेशन क्या है, x equal to y plus eighteen, तो x की वैल्यू कितनी आ गई है मेरे पास 99 आ गई है equal to y plus eighteen, ये प्लस एटीन आया क्या हो गया माइनस एटीन, तो ninety nine minus eighteen equal to y, तो y की वैल्यू कितनी हो जाएगी नाइन माइनस एट one, eight nine minus one कितना होगा? एट, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आ गया? एट्टी वन, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा मेरे पास? एट्टी वन डिग्री। ये मेरा हो गया स्मॉलर एंगल, ठीक है, और ये मेरा हो गया लार्जर एंगल, ये हो गया मेरा स्मॉलर एंगल, ठीक है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देके रखा है हमको, यहाँ पे ध्यान से देखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देके रखा है, how many term of the AP twenty four, twenty one, eighteen must be taken so that their sum is seventy eight, ठीक है। तो सिंपली आपको सम दे के रखा है, क्या दे के रखा है आपको? सम दे के रखा है, आपको एपी दे के रखा है। क्या फाइंड करना है आपको? How many term, यहाँ पे तो क्या फाइंड करना है आपको? टर्म फाइंड करना है, मतलब क्या फाइंड करना है आपको? एन फाइंड करना है। तो एपी क्या दे के रखा है, सिंपली एपी दे के रखा है twenty four, twenty one, eighteen dot dot dot, S N sum दे के रखा है आपको सेवेंटी एट, फाइंड करना है आपको एन। तो देखो ये फर्स्ट नंबर क्या होता है आपका ए, ए कितना है ट्वेंटी फोर, डी क्या होता है A two minus A one, मतलब twenty one minus twenty four कितना आ जाएगा माइनस थ्री, और आपको फाइंड करना है एन, how many term, मतलब क्या फाइंड करना है आपको एन फाइंड करना है। तो यहाँ पे देखो एस एन का फॉर्मूला क्या होता है, N by two, two A plus N minus one D, ठीक है, ये आपका फॉर्मूला होता है। एस एन की वैल्यू कितनी है आपके पास सेवेंटी एट, ये कितना हो गया N by two, two A की वैल्यू कितनी है आपके पास ट्वेंटी फोर है, यहाँ पे देखो ए की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी फोर है, plus N minus one, D की वैल्यू कितनी है आपके पास माइनस थ्री। मैंने वैल्यू पुट कर लिया, अब सॉल्व करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखना ये सेवेंटी एट है, ये क्या हो गया एन बाई टू, अब टू इंटू ट्वेंटी फोर कितना हो जाएगा, टू इंटू ट्वेंटी फोर आपका हो जाएगा ये टू इंटू ट्वेंटी फोर कितना हो जाएगा फोर्टी एट प्लस, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये थ्री को मल्टीप्लाई करना है एन के साथ भी, इसको मल्टीप्लाई करना है वन के साथ, बट ये माइनस थ्री है तो ये क्या हो जाएगा माइनस थ्री एन, और ये माइनस माइनस प्लस थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे हमने सॉल्व कर लिया, अब आगे सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखना, अब यहाँ पे देखो ये टू यहाँ पे डिवाइड में आए, क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई, तो seventy eight into two equal to यहाँ पे क्या है एन, ये क्या हो गया फोर्टी एट। यहाँ पे देखो ये प्लस माइनस क्या होगा माइनस थ्री एन, ये प्लस और प्लस क्या रहेगा प्लस थ्री ही रहेगा, ठीक है, इक्वल टू इतना। अब सेवेंटी एट इंटू टू कितना होगा, seventy eight into two sixteen one, ठीक है, वन फिफ्टी सिक्स, ये क्या हो गया एन, फोर्टी एट और थ्री कितना हो गया fifty one minus three N, ठीक है। अब यहाँ पे देखो वन फिफ्टी सिक्स एन और ये फिफ्टी वन कितना हो गया fifty one N minus N और ये कितना हो गया थ्री एन का स्क्वायर। अब देखो ये माइनस में है ना एन का स्क्वायर, इसको यहाँ पे ले आते हैं, इसमें आ जाएगा प्लस में, थ्री एन का स्क्वायर प्लस में, ये प्लस में आया क्या हो जाएगा माइनस फिफ्टी वन एन, और ये किसमें हमारा ऑलरेडी प्लस में, तो इसको यहीं पे रहने देते हैं। ये हमने पूरा क्या किया उठा के इस तरफ ले आए, यहाँ पे क्या आ जाएगा इक्वल टू में जीरो आ जाएगा, ठीक है।
अब इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पे देखो सब में क्या है, थ्री कॉमन है, तो क्या करते हैं हम थ्री को कॉमन ले लेते हैं, रिमेनिंग क्या बच गया, एन का स्क्वायर माइनस सेवनटीन एन, यहाँ पे क्या बचेगा थ्री फाइव जा और थ्री टू जा, ठीक है, इक्वल टू में जीरो। तो ये थ्री क्या होगा यहाँ पे आगे कैंसिल हो जाएगा, ये हमारा मिल गया एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है। अब इसको हमको सॉल्व करना है, इस मिडिल टर्म फिफ्टी टू लिया ना, अगर मैं थर्टीन फोर जा, थर्टीन फोर जा कितना होता है फिफ्टी टू होता है, बट हमको बीच में कितना चाहिए माइनस सेवनटीन, क्या होगा माइनस थर्टीन और माइनस फोर, तो ये क्या हो जाएगा एन स्क्वायर, ये स्प्लिट होगा माइनस थर्टीन एन में और माइनस फोर एन में, plus fifty two equal to zero. इसमें और इसमें कॉमन देखना है, इसमें कॉमन क्या है एन कॉमन है, रिमेनिंग क्या बच गया एन माइनस थर्टीन माइनस, इन दोनों में क्या कॉमन है फोर कॉमन है, एन बच गया, बाहर साइन माइनस की है, साइन क्या होगा ये वाली change minus thirteen equal to zero, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देना क्या क्या आया हमारे पास, एन माइनस थर्टीन आया है और क्या आया है एक बार एन माइनस फोर, क्या आया है एन माइनस फोर, ठीक है, इक्वल टू में जीरो। तो एन की क्या क्या वैल्यू आई मेरे पास, एक तो थर्टीन आई और क्या आई एक वैल्यू फोर आई, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा थर्टीन और फोर। तो हमको एन ही फाइंड करना था, एन क्या आ गया मेरे पास थर्टीन आ गया और क्या आ गया फोर आ गया, ओके। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देखे रखा है यहाँ पे ध्यान देना, find a relation between x and y such that the point x and y is the equidistant from the point P, from the point ये और ये, मतलब दो पॉइंट है और बीच में एक पॉइंट है, ठीक है, वो क्या है उसका हमको देखे रखा है कोऑर्डिनेट x और y, वो जो पॉइंट है ना वो दोनों जो डिस्टेंस है उसको इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है, ठीक है, समझते हैं ध्यान से, ठीक है। ऐसा बोल रहा है कि मान लो ये आपका एक लाइन है, इसको मान लेता हूँ ए और बी, यहाँ पे एक पॉइंट है पी पॉइंट, क्या कर रहा है ये पी पॉइंट ये वाले पार्ट को, मतलब ये वाले पार्ट को और ये वाले पार्ट को इक्वल में डिवाइड करना, मतलब मैं बोल सकता हूँ A P equal to P B, दोनों कैसे हमारे इक्वल पार्ट है, ओके, उसमें वो डिवाइड कर रहा है। अब यहाँ पे समझना, हमको पॉइंट दे के रखे, पॉइंट क्या क्या दे के रखा है हमको, थ्री और सिक्स, ठीक है, पॉइंट दे के रखा है हमको थ्री और सिक्स, और एक पॉइंट दे के रखा है हमको माइनस थ्री और फोर, और पी, पी क्या है हमारा, हमको एक्स और वाई दे के रखा है, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, दोनों कैसे इक्वल डिस्टेंस पे, ठीक है, अब यहाँ पे यूज करेंगे हम डिस्टेंस फॉर्मूला, ठीक है। तो देखो ए से लेके पी, ए से लेके पी मैं सॉल्व करूँ डिस्टेंस फॉर्मूले में, देखिए क्या होगा, एक्स वन वाई वन, ये हो जाएगा एक्स टू और वाई टू, ठीक है। तो यहाँ पे वैल्यू क्या आई डिस्टेंस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, अंडर रूट में एक्स टू कितना है, एक्स है, माइनस थ्री का होल स्क्वायर प्लस ये कितना है मेरे पास वाई माइनस सिक्स का होल स्क्वायर इक्वल टू में क्या आएगा अंडर रूट अगेन, ठीक है, ये मान लेता हूँ मैं वापस यहाँ पे ये एक्स वन है, ये ठीक है वाई वन है, तो यहाँ से देखते हैं तो ये एक्स टू क्या है, फिर से यहाँ पे ये एक्स हो गया माइनस, ठीक है, और ये वाई क्या है और एक्स वन क्या है मेरे पास माइनस थ्री है प्लस, ये क्या है, y है, तो ये हो गया y minus four का स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे देखो मैंने वैल्यू पुट कर ली है, आप ध्यान से देखना और वैल्यू पुट कर लेना, ठीक है। मैं मैंने वैल्यू पुट कर ली है, ये अंडर रूट से ये अंडर रूट कैंसिल, ठीक है। अब a minus B का होल स्क्वायर क्या होगा, x square minus six x plus nine, ये क्या हो जाएगा, y square minus twelve y plus thirty six equal to, यहाँ पे देखो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। एक्चुअली में क्या होगा ये three plus x plus three का होल स्क्वायर, ठीक है। तो हम इसको सॉल्व वैसे ही करेंगे, क्या हो जाएगा, एक्स का square plus six x plus nine और ये क्या हो जाएगा, y square minus eight y plus sixteen. अब यहाँ पे देखना एक्स स्क्वायर से ये x square cancel, y square से ये वाई स्क्वायर कैंसिल, और क्या बच गया हमारे पास, देखो यहाँ पे minus six x minus twelve y और ये थर्टी सिक्स, यहाँ पे क्या बच गया plus six x minus eight y और सिक्सटीन, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, सारी वैल्यू को एक तरफ कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखो ये जो एक्स है ना किसमें माइनस में ना, इसको हम इस तरफ ले जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान देना, और यहाँ पे देखो ये नाइन है और ये थर्टी सिक्स है, ध्यान देना देखो क्या क्या एक तो माइनस सिक्स एक्स है और ये नाइन और थर्टी सिक्स कितना हो जाएगा हमारा फोर्टी फाइव और ये माइनस ट्वेल्व वाई। यहाँ पे क्या है हमारे पास सिक्स एक्स है, नाइन और ये सिक्सटीन कितना हो जाएगा, नाइन और सिक्सटीन हो जाएगा हमारे पास प्लस ट्वेंटी फाइव, ठीक है। और क्या है माइनस एट वाई। अब हम क्या करते हैं ये सारी वैल्यू को इस तरफ ले जाते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पहले इसको हम सेम लिख देते हैं, यहाँ पे क्या हो जाएगा six x plus twenty five minus eight y. अब मैं पूरे को यहाँ पे ले गया तो ये क्या हो जाएगा माइनस, ये माइनस यहाँ क्या हो जाएगा प्लस सिक्स एक्स, ये प्लस यहाँ क्या हो जाएगा माइनस फोर्टी फाइव और ये माइनस यहाँ क्या हो जाएगा plus twelve y equal to zero. मैंने क्या किया ये सारी वैल्यू को उठाया और मैंने यहाँ पे ले गया और सबकी साइन चेंज कर दी, ठीक है। तो इतना आप कर लेना। अब आगे देखते हैं सॉल्यूशन, ठीक है। सॉल्यूशन क्या होगा, सिक्स और सिक्स कितना हो जाएगा आपके पास ट्वेल्व एक्स। अब यहाँ पे देखो एट वाई और ये ट्वेल्व, तो एट और यहाँ पे माइनस एट और प्लस ट्वेल्व तो क्या हो जाएगा माइनस फोर वाई। ये ट्वेंटी फाइव प्लस में और ये क्या है फोर्टी फाइव माइनस में, तो बड़ा नंबर माइनस क्या किसमें आएगा माइनस में आएगा। अब फोर्टी फाइव में से ट्वेंटी फाइव जाएगा तो कितना बचेगा minus twenty equal to zero. अब आपको पता होगा तो ये ट्वेल्व फोर और ट्वेंटी सब फोर के टेबल में क्या था फोर कॉमन ले लिया, क्या बच गया three x plus y minus five equal to में जीरो। अब ये फोर यहाँ पे जाएगा तो क्या हो जाएगा कैंसिल, तो क्या आया मेरे पास three x plus y minus five equal to zero. तो ये मेरा आंसर आ गया, ठीक है। और क्या फाइंड करना था हमको, देखो क्या फाइंड करना था, find the relation between x and y. तो ये हमारा एक्स एंड वाई का रिलेशन आ गया, ठीक है, एक्स एंड वाई का ये रिलेशन आ गया, तो ये हमारा आंसर है।
ओके, अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है यहाँ पे, ध्यान देना। Find the coordinate of the point trisection, मतलब उसको तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड करना। ट्राई सेक्शन मतलब क्या होता है, तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है। किसको डिवाइड कर रहा है, of the line segment joining the point. ये हमको एक ए पॉइंट है, ये हमारा बी पॉइंट है, ये हमारा एक लाइन है, ए पॉइंट है और ये बी पॉइंट है, उसको क्या कर रहा है, ट्राई सेक्शन में डिवाइड करना है, ठीक है। तो जो पॉइंट डिवाइड कर रहा है ना उसका हमको कोऑर्डिनेट बताना है। क्या बताना है, देखो find the coordinate of the point, जो पॉइंट डिवाइड कर रहा है ना उसका हमको कोऑर्डिनेट बताना है। तो समझना यहाँ पे ध्यान से। मान लेते ये हमारा लाइन है एक, ये हमारा ए पॉइंट है, ये हमारा क्या है, बी पॉइंट है। क्या देके रखा है हमको, ए पॉइंट टू और ये माइनस टू, ये क्या देके रखा है, माइनस सेवन और फोर, ठीक है। मान लेते हैं एक पॉइंट ये हमारा पी है और ये पॉइंट ये क्या है हमारा क्यू है। ये जो पी पॉइंट और क्यू पॉइंट है ना, ये क्या कर रहा है, तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है। एक पार्ट ये हो गया, एक पार्ट ये हो गया यहाँ से, और एक पार्ट ये हो गया। जो ये P है ना इसका हमको बताना है कोऑर्डिनेट, और जो Q है हमको इसका बताना है कोऑर्डिनेट, ठीक है। तो मेरी बात सुनना, पहले रेशियो क्या मिलेगा हमको सीखो यहाँ से। अगर मेरे को P का फाइंड करना है, पॉइंट P का फाइंड करना है ना, तो इतने को हम क्या मानेंगे वन, और ये पूरे को क्या मानेंगे वन, और वन क्या हो जाएगा टू, वन रेशियो टू में डिवाइड कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे यूज होगा सेक्शन फॉर्मूला। तो मैं पॉइंट P के लिए फाइंड कर रहा हूँ एक्स एंड वाई, तो फॉर्मूले के अकॉर्डिंग क्या होगा, फॉर्मूला क्या है मैं लिख देता हूँ, देखो M one X two plus M two X one upon में क्या आएगा M one plus M two, यहाँ भी M one Y two plus M two Y one upon में क्या आएगा M one plus M two. ये आपका सेक्शन फॉर्मूला होता है। तो एम वन क्या है आपके पास, देखो यहाँ पे ये आपका एम वन है और ये क्या है आपका एम टू है। तो एम वन कितना है आपके पास, वन है, और एक्स टू क्या है, ठीक है। देखो यहाँ पे समझना, ये एक्स वन होगा, वाई वन, ये एक्स टू और ये वाई टू। तो एक्स टू कितना है मेरे पास, माइनस सेवन, एम टू कितना है टू, और एक्स, एक्स वन कितना है टू, अपॉन में क्या आएगा M one, one plus two. यहाँ पे देखो एम वन, एम वन कितना है मेरे पास, एम वन वन है, वाई टू कितना है मेरे पास फोर है, प्लस एम टू कितना है टू है, और वाई वन कितना है माइनस टू, अपॉन में क्या आएगा वन प्लस टू, ठीक है। अब ये सॉल्व करते हैं, वन इंटू सेवन कितना हो जाएगा minus seven, two into two क्या हो गया फोर, अपॉन में क्या आ गया वन प्लस टू थ्री।
वन इंटू फोर तो फोर, फोर प्लस और minus minus two into two, ठीक है, क्या हो गया टू इंटू टू फोर हो गया, अपॉन में आ गया थ्री। इसको हमने सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस सेवन में से प्लस फोर गया तो क्या आएगा माइनस थ्री अपॉन में थ्री, फोर में से फोर गया क्या बचा जीरो अपॉन थ्री। यहाँ पे देखो थ्री वन जा थ्री वन जा, तो कितना आ गया ये माइनस वन आ गया, और थ्री को डिवाइड करो जीरो से तो आंसर कितना आ जाएगा जीरो। तो कितना आंसर आ रहा है माइनस वन और जीरो। तो ये किसका कोऑर्डिनेट हो गया, पी का कोऑर्डिनेट हो गया। तो पी की, पी का कोऑर्डिनेट क्या आ गया हमारे पास, ठीक है, क्या हो गया कोऑर्डिनेट पी का, पी का कोऑर्डिनेट हो गया हमारे पास माइनस वन और जीरो, ठीक है। तो ये हमने फाइंड कर लिया है, ठीक है। और वैसे ही हमको फाइंड करना है क्यू के लिए, तो मेरी बात सुनना यहाँ पे ध्यान से। अगर मैं क्यू के लिए फाइंड करूँ ना अब, तो क्यू के लिए क्या हो जाएगा, ये मेरा हो जाएगा यहाँ से लेके यहाँ तक टू और यहाँ से यहाँ तक क्या हो जाएगा वन, ठीक है, इस रेशियो में करेगा। इट मीन्स एम वन की वैल्यू क्या आ गई मेरे पास अब टू आ गई, और एम टू की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास अब वन आ गई। तो जहाँ हमने वैल्यू पुट किया था ना एम वन और एम टू की, खाली वो वैल्यू को इंटरचेंज कर देंगे तो एम वन की वैल्यू कितनी आएगी अब, ठीक है, ये वैल्यू को हम इंटरचेंज करते हैं, ठीक है। आप क्या करना, आपको फिर से करना पड़ेगा, ठीक है, आप लिख लेना एक बार, फिर नीचे फाइंड करना क्यू के लिए अलग से, ठीक है। मैं इसके अंदर ही कर ले रहा हूँ, तो आप इसको फिर से एक बार लिख लेना। तो यहाँ पे देखो एम वन कितना आएगा, यहाँ पे टू आएगा, यहाँ पे आएगा वन, यहाँ पे कितना आएगा टू और यहाँ पे क्या आएगा वन, ठीक है। अब सॉल्व करते हैं, अगर मैं सॉल्व करूँ तो देखो टू इंटू सेवन कितना हो जाएगा फोर्टीन, माइनस फोर्टीन, और ये क्या हो जाएगा one into two two upon में आ जाएगा थ्री। यहाँ पे देखो टू इंटू फोर कितना हो जाएगा एट, और ये प्लस और ये माइनस हो जाएगा minus two into one two upon में आ जाएगा थ्री। अब ये देखो माइनस फोर्टीन में से टू गया तो क्या आ जाएगा माइनस ट्वेल्व अपॉन थ्री। अब एट में से टू गया कितना बचा सिक्स अपॉन थ्री। ये देखो थ्री वन जा थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री वन जा और ये थ्री टू जा, तो आंसर कितना आ रहा है माइनस फोर और आ गया टू। तो ये किसका आ गया कोऑर्डिनेट, ये आ गया हमारा क्यू का कोऑर्डिनेट। इसका आंसर कितना आ गया हमारे पास माइनस फोर और टू, ठीक है। ओके, तो इसी के साथ हमारा इसका सॉल्यूशन खत्म होता है, हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देखे रखा है, समझना ध्यान से। A quadrilateral A B C D is drawn to a circumscribe a circle, ठीक है, ये हमको फिगर देखे रखा है। प्रूफ क्या करना है हमको, ये प्रूफ करना है, ठीक है। मैं इसको बहुत शॉर्ट में आपको बताता हूँ, अगर आप ध्यान रखना मेरी बात का, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ध्यान से, अगर मैं यहाँ पे फिगर ड्रॉ करूँ तो फिगर कुछ इस टाइप का है, ये एक्चुअली में सर्कल है, ठीक है, ओवल नहीं है, सर्कल है, बट मैंने सही से ड्रॉ नहीं कर पाया हूँ, बट आप समझ जाना। देखो ये एक्चुअली में है ना सर्कल है, ठीक है, आप समझ जाना। अब हमको सॉल्यूशन करते हैं, मेरी बात सुनो ध्यान से, आपको एक चीज़ पता होना चाहिए। देखो अगर ये पॉइंट डी की बात करो, देखिए पॉइंट डी की बात करूँ, ये देखो ये सर्कल है ना, ये हमारा, ये हमारा सर्कल है, देखना ध्यान से तो मैं बोल रहा हूँ वो, ये हमारा सर्कल है। तो सर्कल का जो सरफेस है ना, तो ये डी पॉइंट है, जो ये डी पॉइंट है, ये डी पॉइंट क्या है, एक्सटर्नल पॉइंट है, सर्कल के बाहर का पॉइंट है। अगर सर्कल के बाहर से कोई पॉइंट, अगर वहाँ से कोई लाइन निकल के अगर सर्कल के सरफेस पे आता है, ठीक है, तो वो क्या होता है, हमारा टेंजेंट होता है। क्या होता है, टेंजेंट। मैं यहाँ बोल सकता हूँ डी से लेके जो ये आर पॉइंट है ना, ये क्या है हमारा एक डी आर क्या है हमारा एक टेंजेंट है। फिर वही एक एक्सटर्नल पॉइंट से वही सर्कल पे एक दूसरा हमारा लाइन जाता है, उसका नाम है डी से लेके एस। तो देखो अगर कोई एक्सटर्नल पॉइंट है, ये सर्कल है, अगर कोई एक्सटर्नल पॉइंट मान लो यहाँ पे पी है, यहाँ से एक लाइन जाता है सर्कल के सरफेस पे, और फिर यहाँ से एक और लाइन जाता है वही सेम सर्कल के सरफेस पे। तो अगर मान लेता हूँ ये पॉइंट क्या है मेरा क्यू है और ये पॉइंट मेरा आर है, तो ये पी पॉइंट से लेके तो क्यू का डिस्टेंस है और ये पी पॉइंट से लेके तो आर का डिस्टेंस है, ये कैसे होंगे आपस में, ये होते हैं सेम, ठीक है, थियरम के अकॉर्डिंग, अगर आपको थियरम पता हो तो। तो पी क्यू और पी आर कैसे होंगे हमारे, इक्वल होंगे। तो वैसे ही हमको यहाँ पे भी समझना है, ध्यान से देखना। तो देखो ये डी से लेके आर, ठीक है, ये डी से लेके आर और ये डी से लेके एस, ये कैसे होंगे, इक्वल होंगे। तो मैं बोल सकता हूँ, ठीक है, कि D R equal to D S, ठीक है, D R equal to D S, ठीक है। तो ऐसे ही हमको किसके अकॉर्डिंग आया, थियरम के अकॉर्डिंग। वैसे ही हम देखेंगे ए पॉइंट को, तो हम बोलेंगे ए से लेके एस और ए से लेके पी, ये भी क्या होंगे आपस में, इक्वल होंगे। तो मैं बोल सकता हूँ ए से लेके पी इक्वल टू ए से लेके एस, ए से लेके पी, ठीक है, ए से लेके पी इक्वल टू ए से लेके एस। अब मैं पॉइंट बी की बात करूँ, यहाँ से लेको बी से लेके पी, ठीक है, और बी से लेके क्यू, ये भी क्या होंगे आपस में, इक्वल होंगे। तो मैं बोल सकता हूँ बी से लेके पी इक्वल टू बी से लेके क्यू। अब मैं पॉइंट सी की बात करूँ तो सेम सी से लेके आर वो किसके इक्वल होगा, सी से लेके क्यू के इक्वल है, सी से लेके आर इक्वल टू सी से लेके क्यू, ठीक है। ये आप चार है ना प्रूफ कर दोगे थियरम के अकॉर्डिंग, आपको एग्जाम में यही लिखना है, ये चारों कैसे होंगे, इक्वल होंगे, किसके अकॉर्डिंग, कि पॉइंट जो डी है, पॉइंट सी है, पॉइंट बी है एंड जो पॉइंट ए है, ठीक है, आर एक्सटर्नल पॉइंट, ठीक है, external point of a circle, ठीक है, ऐसा external point of a circle है। फिर क्या है वहां से, if एक्सटर्नल पॉइंट, ठीक है, if external point touch on the, on the same, ठीक है, on the same, on the same circle, ठीक है, touch on the same circle, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, टेंजेंट बोलते हैं। और टेंजेंट कैसे आपस में कैसे होते हैं, इक्वल होते हैं, ठीक है। तो यही आपको लिखना है कि पॉइंट, ठीक है, पॉइंट कौन सा point, point D C B और ए आर क्या आपका external point of a circle है। If external point touch on the same circle then their distance are equal, then their distance are equal, ठीक है, then their distance are equal, ठीक है। If one external point, ठीक है, if one external point touch on the same circle, ठीक है, ठीक है, on touch on the same circle कितने टाइम, कितने टाइम, टू टाइम्स, ठीक है। तो क्या आता है आपका, वो कैसे होते हैं आपस में, इक्वी डिस्टेंस होता है। आप ये स्टेटमेंट बना के भी लिख सकते हो, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आपको याद ही करना है, ठीक है, इसको आप बना के भी लिख सकते हो। तो इसके अकॉर्डिंग आप सिंपल एग्जाम में अगर ये लिख के आ जाओगे ना अकॉर्डिंग टू थियरम, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। इतना आपने कर लिया। अब यहाँ मेरी बात सुनो ध्यान से। अब यहाँ पे देखना एक चीज़, ठीक है, यहाँ पे क्या देखना है, ये देखो ये सब लेफ्ट हैंड साइड है ना, क्या करेंगे हम लेफ्ट हैंड साइड को साथ में प्लस कर देंगे और राइट हैंड साइड को साथ में प्लस कर देंगे। यहाँ पे वही करना है हमको कि left hand side all value add, ठीक है, सिंपल क्या कहते हैं लिख देना यहाँ पे ऑल वैल्यू ऐड, ठीक है, left hand side and right hand side, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या क्या हो जाएगा, D R plus A P plus B P plus C R equal to यहाँ पे क्या हो जाएगा, D S plus A S plus B Q plus C Q, ठीक है। मैं शॉर्ट में ट्राई कर रहा हूँ बताने का, तो आप समझना यहाँ पे ध्यान से। अब यहाँ पे देखो डी आर, ठीक है, डी आर और यहाँ पे क्या है सी आर, तो देखो ये जो डी आर है और ये सी आर, इसको हम साथ में लिखते हैं यहाँ पे, ठीक है, D R plus C R, और यहाँ पे देखो ये ए पी और यहाँ से बी पी, ठीक है, इसको हम साथ में लिखते हैं A P plus B P, ठीक है, इक्वल टू यहाँ पे सेम ऐसे ही करना है हमको, इस तरफ भी देखो डी एस और ए एस, तो ये देखो डी एस और ए एस साथ में ही है, तो साथ में ही रहने दो और कल एक ब्रैकेट में कर लेना, ठीक है, समझने के लिए। और यहाँ पे देखो बी क्यू और सी क्यू, तो यहाँ भी बी क्यू और सी क्यू को एक साथ में कर लेना। अब मेरी बात सुनो, D R plus C R क्या है, डी सी है ना, जब मैं डी सी लिख सकता हूँ, प्लस में देखो ए पी और ये बी पी क्या है हमारा, ए बी है ना, यहाँ मैं क्या लिख सकता हूँ A B equal to D S और ए एस। देखो डी एस, डी एस और ए एस क्या है हमारा, ए डी है ना, ए से लेके डी है ना, ठीक है, ए से लेके डी है, यहाँ मैं लिख सकता हूँ ए से लेके D plus B Q, B Q और सी क्यू, ठीक है, वो क्या है हमारा बी से लेके सी है ना, तो मैं लिख सकता हूँ यहाँ से बी से लेके सी। देखो क्या प्रूफ करना था हमको, क्वेश्चन देखो हमको ध्यान से, हमको यही प्रूफ करना है कि A B plus C D equal to A D plus B C. तो यहाँ पे देखो क्या आया हमारा, A B plus C D, ठीक है, equal to A D plus B C, ठीक है, यही हमको प्रूफ करना था, ये हमने प्रूफ कर दिया। यहाँ पे लिख दोगे, क्या लिख दोगे, हेंस प्रूव्ड, ठीक है। मैंने ट्राई किया बहुत शॉर्ट में बताने की, अगर एग्जाम में आप ऐसे भी लिख के आते हो ना तो आपको फुल मार्क मिल जाएगा। बाकी जो बच गया स्टेटमेंट आप उसको बना के लिख सकते हो, ठीक है। A B plus C D, A B plus C D, ठीक है, equal to A D plus B C, okay. हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हमको यहाँ पे ये दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे समझना क्या क्या दिया हुआ है। पी क्यू एक कॉर्ड है, उसका लेंथ है eight centimetre of a circle का, रेडियस हमारा फाइव सेंटीमीटर, जो टेंजेंट है वो पी से लेके Q intersect at point T पे। See the figure, find the length of T P, ठीक है। ये हमको एक फिगर देके रखा है, ठीक है, इसको हम ड्रॉ कर लेते हैं। फाइंड क्या करना है हमको एक्चुअली में, एक्चुअली में हमको ये टी से लेके पी का डिस्टेंस फाइंड करना है, ठीक है। जो हमको फाइंड करना क्या मान लेंगे उसको हम एक्स मान लेंगे, ठीक है। अब इसका सॉल्यूशन देखना, उससे पहले हम फिगर ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। अगर मैं फिगर ड्रॉ करूं एक्चुअली में तो फिगर कुछ ऐसा है कि ये हमारा एक सर्कल है, ठीक है, ये हमारा एक सर्कल है, इधर एक कॉर्ड है, ठीक है, यहाँ पे एक कॉर्ड है, ये हमारा एक सेंटर है, ये है ओ, और यहाँ से लेके ये, ठीक है, ये हमारा क्या है, पी है, dot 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 dot, ये क्या है हमारा एक, ठीक है, ये है टी है, और यहाँ से लेके लाइन है, ये है क्यू है, ठीक है। और जो रेडियस है ना, ये लाइन हमारा रेडियस है, ठीक है, दिखा रहा हूँ देखो फिगर में ध्यान से, ये हमारा रेडियस है, ये हमको फाइव देखे रखा है। और क्या देखे रखा है, पी से लेके क्यू, ये हमको कॉर्ड का लेंथ देखे रखा है एट, पी से लेके क्यू है ना, वो हमको एट सेंटीमीटर कॉर्ड है जो हमको क्वेश्चन में गिवन दिया हुआ है। तो देखो यहाँ पे ध्यान से, अगर ये एट है ना, तो अगर ये पॉइंट है, बीच का पॉइंट दिख रहा है ये, तो ये कितना होगा, फोर होगा, और ये भी कितना होगा, फोर होगा, ठीक है, समझना ध्यान से, तो ये कितना हो जाएगा, फोर। और क्या है देखो ध्यान से, ठीक है, बस हो गया। और फाइंड क्या करना है हमको, ये पॉइंट फाइंड करना है, ये टी से लेके ये पी हमको यहाँ का हमको लेंथ बताना है, इसको हम क्या मान लेते हैं, एक्स। फाइंड करना है ना हमको, फाइंड करना है हमको टी पी का लेंथ, ठीक है, टी पी का लेंथ फाइंड करना है, उसको हमने क्या मान लिया, बी एक्स, ठीक है, उसको हमने क्या मान लिया, बी एक्स, ठीक है, लेट्स, ठीक है, इसको हमने क्या मान लिया, जो हमको फाइंड करना है ना, let's find the T P length B X, ठीक है, जो हमको फाइंड करना है ना उसको हमने क्या मान लिया है, एक्स मान लिया, ठीक है।
तो ये हमको फाइंड करना है टी पी का लेंथ, तो इसको हम क्या मान लेंगे, टी पी बी एक्स, ठीक है। लेट्स हमने क्या मान लिया, ये एक्स मान लिया। अब यहाँ पे देखो ध्यान से सॉल्यूशन, ठीक है। पहला हम लोग ट्रायंगल कौन सा लेंगे, ठीक है, पहले मेरी बात सुनना। और यहाँ पे देखो एक क्वेश्चन में कोई एक चीज़ और देखे रखा था, अगर मैं क्वेश्चन रीड करूँ ना तो यहाँ पे देखो जो पी क्यू है ना वो इंटरसेक्ट कर रहा है एट पॉइंट टी पे, ठीक है। तो ये पी क्यू है, पी से लेके जो क्यू है वो कहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहा है, पी से लेके जो क्यू है, ठीक है, वो इंटरसेक्ट कर रहा है एट द पॉइंट टी पे, ठीक है। देखो ये दोनों लाइन है ना, मैंने वही सेम पे ड्रॉ किया है, ये लाइन और ये लाइन कहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहा है, क्यू पे इंटरसेक्ट कर रहा है। और एक हमको यहाँ पे क्या देखे रखा है, बस और कुछ दिया हुआ नहीं है, बट यहाँ पे हमको एक पॉइंट है ना फिगर में लिखा हुआ है, देखो ध्यान से, फिगर में हमको एक पॉइंट दिया हुआ है, ये पॉइंट are, ठीक है। तो यहाँ मैंने ड्रॉ नहीं किया है, यहाँ मैं आर लिख देता हूँ, ठीक है। अगर मैं बात करूँ इन ट्रायंगल, अब मैं ट्रायंगल लूँ, इन ट्रायंगल कौन सा ट्रायंगल लूँ, यहाँ पे देखो ये आर हमारा यहाँ पे ये राइट एंगल बना रहा है और ये एक राइट एंगल बना रहा है एंगल पी, ये हमको फिगर में दिया हुआ है, ठीक है, आप देख लेना फिगर ध्यान से। हम देखो पहले मैं बात करूँ ट्रायंगल पी आर ओ का, यहाँ पे राइट एंगल क्या है हमारा, एंगल are क्या है हमारा, बी नाइन्टी डिग्री, ठीक है। एंगल बी, एंगल आर क्या है, इज इज नाइन्टी डिग्री. अब सॉल्यूशन देखते हैं, देखो अगर ये हाइपोटेनियस हुआ, दिख रहा है ये हाइपोटेनियस हुआ, ये परपेंडिकुलर हुआ, तो बेस कितना होगा, सिंपल समझो फाइव का स्क्वायर माइनस ये हमारा परपेंडिकुलर उसका स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है, बेस का स्क्वायर होता है। तो मैं थोड़ा है ना, अब मैं पाइथागोरस थियरम आपको याद होना चाहिए, मैं थोड़ा शॉर्ट मतलब थोड़ा फास्ट करवा रहा हूँ, ठीक है, और डायरेक्ट सॉल्यूशन कर रहा हूँ, तो ध्यान देना। Twenty five minus sixteen equal to base का स्क्वायर, तो ये आ गया नाइन इक्वल टू बेस का स्क्वायर, बेस कितना आ गया हमारे पास थ्री, ये कितना आ गया हमारे पास थ्री, ठीक है। अब मेरी बात सुनो ध्यान से, टी से लेके जो आर है ना, इसको हम क्या मान लेते हैं, इसको हम मान लेते हैं वाई, क्योंकि एक्स हमने ऑलरेडी मान चुका है ना, तो इसको क्या मान लेते हैं, वाई मान लेते हैं, ठीक है। तो पहले आप इतना कर लेना, इससे आपको ये थ्री मिल जाएगा। थ्री क्या मिलेगा, बेस, बेस क्या है आपका आर ओ, कितना मिल गया आपको थ्री सेंटीमीटर मिल गया है, ठीक है। और ये टी से लेके आर, टी से लेके आर बी वाई, ये भी मैंने क्या किया है, सपोज किया है, इतना आप लिख लेना, ठीक है। उसके बाद आगे देखते हैं, आगे जो हम ट्रायंगल लेंगे ना, वो कौन सा ट्रायंगल लेंगे, टी आर पी, ठीक है। ट्रायंगल कौन सा लेंगे हम, in triangle T R P, ठीक है। टी ये रहा आर, ठीक है, ये रहा टी आर पी, ये हमारा ट्रायंगल है। तो यहाँ पे देखो ये जो आर है वो क्या है हमारा राइट एंगल है, it means ये क्या होगा, ये फोर क्या होगा मेरा परपेंडिकुलर, और ये क्या होगा मेरा बेस, और ये क्या होगा मेरा हाइपोटेनियस। तो फॉर्मूला क्या होगा मेरा यहाँ पे देखो, हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल टू परपेंडिकुलर का, ओके, इक्वल टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर मतलब फोर का स्क्वायर प्लस बेस क्या है वाई का स्क्वायर। तो यहाँ पे देखो ये एक्स स्क्वायर ये सिक्सटीन प्लस वाई स्क्वायर, देखो एक्स स्क्वायर ये वाई स्क्वायर प्लस में आया क्या हो जाएगा minus y square equal to sixteen. ये हमारा इक्वेशन नंबर वन हो गया, ठीक है। आपको थोड़ा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी गाले के क्वेश्चन पेपर को, क्योंकि अगर आपको इस टाइप के सम सॉल्व करना है ना तो आपको प्रैक्टिस करनी ही पड़ेगी, ठीक है। अब ट्रायंगल सेकंड कौन सा लेंगे हम, इन ट्रायंगल अब ओ पी टी, ठीक है। कौन ट्रायंगल ले रहे हैं अब हम लोग, ये देखो ध्यान से, O O triangle O P T, ठीक है। In triangle O P T, यहाँ पे जो एंगल पी होगा ना वो क्या होगा हमारा 90 डिग्री, ठीक है। अगर ये 90 डिग्री है it means ये हमारा होगा हाइपोटेनियस, ठीक है। टी ओ क्या होगा हमारा, टी ओ होगा हमारा हाइपोटेनियस स्क्वायर। परपेंडिकुलर क्या होगा यहाँ पे देखो ध्यान से, ठीक है। ये परपेंडिकुलर क्या है, हम फाइव को मान लेते हैं परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो वो कितना है हमारा परपेंडिकुलर फाइव का स्क्वायर, और बेस कितना है मेरे पास एक्स का स्क्वायर। अब टी से लेके ओ, टी से लेके ओ देखना यहाँ पे ध्यान से, टी से लेके ओ क्या है, देखो टी से लेके आर क्या आपके पास वाई है, और आर से लेके ओ क्या आपके पास थ्री है। It mean T से लेके ओ क्या होगा आपका वाई प्लस थ्री, तो यहाँ पे क्या होगा वाई प्लस थ्री का होल स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर कितना हो जाएगा आपके पास twenty five plus x square, ठीक है। अब यहाँ पे वाई प्लस थ्री का होल स्क्वायर क्या होगा, y square plus six y plus nine, ठीक है। इसको हमने इसके होल हमने सॉल्व किया, क्या आंसर आया y square plus six y plus nine, ये क्या हो गया ट्वेंटी फाइव प्लस एक्स का स्क्वायर, ठीक है। पहले आप यहाँ तक लिख लेना, ठीक है, फिर हम आगे देखते हैं सॉल्यूशन इसका। अब यहाँ पे देखो ये वाई स्क्वायर हो गया प्लस ये सिक्स वाई हो गया प्लस यहाँ पे देखो ये नाइन है और ये ट्वेंटी फाइव है, यहाँ देखो नाइन है और ये ट्वेंटी फाइव यहाँ पे क्या हो जाएगा minus twenty five equal to x square. अब यहाँ पे देखना ये वाई स्क्वायर प्लस में आया क्या हो जाएगा माइनस, देखो ये सिक्स वाई अब ये नाइन प्लस में और ट्वेंटी फाइव माइनस में, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस ट्वेंटी फाइव में से नाइन गया, कितना बचेगा रिमेनिंग आपके पास सिक्सटीन बचेगा, इक्वल टू यहाँ पे एक्स स्क्वायर, ये वाई स्क्वायर है प्लस में जाएगा क्या हो जाएगा माइनस वाई स्क्वायर। अगर आपको भी पता हो तो अभी आपके पास जो इक्वेशन नंबर वन आया था क्या था x square minus y square equal to sixteen, ये आपका इक्वेशन नंबर वन आया था। It means x square minus y square की वैल्यू कितनी है आपके पास सिक्सटीन है, तो आप चाहो तो यहाँ पे डायरेक्ट सिक्सटीन पुट कर सकते हो। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा six y equal to minus sixteen equal to इसकी वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास सिक्सटीन आ गई, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देना ये माइनस सिक्सटीन है, यहाँ क्या हो जाएगा प्लस सिक्सटीन, तो ये सिक्स वाई हो गया सिक्सटीन प्लस सिक्सटीन, ठीक है, six y equal to thirty two, y की वैल्यू कितनी हो गई thirty two by six, solve करेंगे तो ये कितना हो जाएगा सिक्सटीन बाई थ्री, तो वाई कितना आया आपका, वाई आ गया आपका सिक्सटीन बाई थ्री। बट आपको एक्चुअली में फाइंड क्या करना था, आपको टी पी फाइंड करना था, उसको आपने क्या माना था, उसको आपने एक्स माना था, तो आपको एक्चुअली में एक्स की वैल्यू चाहिए थी। तो हम क्या करेंगे अब, ये जो वाई की वैल्यू आई है ना इसको हम पुट करेंगे ये इक्वेशन नंबर वन के अंदर, ठीक है।
अगर मैं यहाँ पे पुट करूँ तो यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस वाई की वैल्यू कितनी आई है, सिक्सटीन माइनस थ्री, इसका whole square equal to sixteen, ठीक है। मैंने वैल्यू पुट कर ली है, ठीक है। अब यहाँ पे देखना क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस सिक्सटीन का स्क्वायर कितना होता है, टू फिफ्टी सिक्स, थ्री का स्क्वायर कितना होता है, नाइन इक्वल टू सिक्सटीन, ठीक है। ये एक्स स्क्वायर हो गया, ये यहाँ माइनस में आया क्या हो जाएगा, plus sixteen plus two fifty six upon nine x square. अब यहाँ पे देखो कुछ यहाँ पे एलसीएम आएगा, यहाँ पे कितना आएगा एलसीएम नाइन, ये क्रॉस होगा यहाँ पे सिक्सटीन नाइन का कितना होता है one forty four plus two fifty six, ठीक है, अपॉन में nine, x square equal to कितना हो गया, प्लस करोगे इसको टेन, वन रिमेनिंग यहाँ पे टेन और ये कितना आ गया फोर अपॉन नाइन, ओके। अब ये क्या है स्क्वायर में, अगर मैं यहाँ से स्क्वायर हटाऊंगा तो ये किसमें आ जाएगा, अंडर रूट में आ जाएगा अपॉन नाइन। फोर हंड्रेड किसका होता है अंडर रूट, ट्वेंटी का होता है, और नाइन किसका होता है, थ्री का। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, एक्स की वैल्यू आ गई मेरे पास ट्वेंटी बाई थ्री, ठीक है। और किसमें दिया हुआ यूनिट हमको दिया हुआ है सेंटीमीटर में, किसमें आ गया सेंटीमीटर। It mean T से लेके पी को हमने क्या माना था, एक्स माना था, उसकी वैल्यू कितनी आई है हमारे पास, ट्वेंटी बाई थ्री आया है, ठीक है। It mean जो लेंथ होगा कॉर्ड का, यहाँ पे लिखना स्टेटमेंट, स्टेटमेंट क्या आएगा, ठीक है, the length of TP, ठीक है, the length of TP, TP क्या आपका एक टेंजेंट है, उसका लेंथ कितना होगा आपके पास, is twenty by three centimetre, ठीक है, ओके। अब आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या दिया हुआ है हमको, देखो ध्यान से, the following distribution, the following distribution given the step wise teacher student ratio in higher secondary school of India, ठीक है। तो यहाँ पे समझना ध्यान से, देखो मैंने आपको क्या बोला था, अगर आपका क्वेश्चन आता है स्टैटिक्स चैप्टर का, तो पहले यहाँ पे क्या देखने का कि आपको रेंज में दिया हो। फर्स्ट क्या यहाँ पे आपको रेंज में दिया हुआ है, इस रेंज से लेके इस रेंज तक, ठीक है। इसको आपको क्या बोलोगे, ये आपका क्या है, ये आपका क्लास इंटरवल है, ठीक है। ये आपको क्या देके रखा है, ये आपको फ्रिक्वेंसी देके रखा है। फाइंड क्या करना है आपको, फाइंड करना है मोड। मैंने आपको सिंपली बोल के रखा है, अगर आपके पास क्लास इंटरवल हो, आपके पास फ्रिक्वेंसी हो और आपको पता हो कि क्या फाइंड करना हो, तो आप उसको ईजिली सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ध्यान से, क्लास इंटरवल क्या देके रखा है हमको, fifteen, twenty, twenty, twenty five, twenty five, thirty, thirty, thirty five, thirty five, forty, forty, forty five, forty five, fifty, fifty और फिफ्टी फाइव। फ्रिक्वेंसी क्या देके रखी है आपको, three, eight, nine, ten, three, zero, zero, two, ठीक है। फाइंड क्या करना है आपको, मोड फाइंड करना है। मोड का सिंबल होता है जेड, फॉर्मूला क्या होता है, L plus F one minus F zero upon में two F one minus F zero minus F two into H, ठीक है।
अब पहले क्या देखते हो आप कि आपकी हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी क्या है, तो यहाँ पे देखो आपकी हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी क्या है, टेन है, ये क्या हो जाएगा आपका एफ वन। उसके ऊपर वाला क्या होता है आपका एफ जीरो और नीचे वाला क्या होता है एफ टू, ठीक है। जिसको आपने एफ वन माना ना वो आपका क्या होता है, वो आपका होता है मॉडल क्लास, ठीक है। अब हम वैल्यू पुट कर लेते हैं, ठीक है। तो एल की वैल्यू कितनी आएगी यहाँ पे, थर्टी आ जाएगी, प्लस एफ वन कितना आपके पास टेन है, माइनस एफ जीरो कितना आपके पास नाइन है। अपॉन में देखो टू, एफ वन कितना आपके पास टेन है, माइनस एफ जीरो कितना आपके पास नाइन है, माइनस एफ टू कितना आपके पास थ्री है, into class size. Class size क्या होता है, upper limit minus lower limit, तो ट्वेंटी में से जाएगा फिफ्टीन, कितना बचेगा, फाइव बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो थर्टी प्लस टेन में से नाइन कितना बचा, वन, टू टेन का कितना हो जाएगा ट्वेंटी। अब यहाँ पे देखो माइनस नाइन और माइनस थ्री, दोनों माइनस में है ना, तो भले ही प्लस होगा बट साइन किसकी आएगी, माइनस की साइन आएगी, तो क्या हो जाएगा माइनस ट्वेल्व इंटू में आ गया फाइव। अब यहाँ पे देखो ये थर्टी वन इंटू फाइव क्या हो गया फाइव, और ट्वेंटी में से ट्वेल्व आया, कितना बचा रिमेनिंग एट। अब आपको क्या करना है, फाइव को डिवाइड करना है एट से, ठीक है। तो सिंपल समझो फाइव का कहता है छोटा नंबर है, तो यहाँ पे क्या आएगा डेसिमल, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा जीरो। अब एट, एट सिक्स का कितना होता है आपका फोर्टी एट होता है, क्या बच गया नीचे टू बच गया, डेसिमल यहाँ पे क्या आएगा जीरो। एट एट टू का कितना होगा सिक्सटीन होगा, क्या बच गया फोर। फिर यहाँ पे क्या आएगा जीरो, एट फाइव का कितना हो जाएगा फोर्टी, ठीक है। तो कितना आया आपका आंसर थर्टी, इसका आंसर आ गया पॉइंट, यहाँ पे आई क्वेश्चन में क्या आएगा zero, zero point six two five. इसको आप प्लस करोगे देखो थर्टी और ये जीरो क्या हो जाएगा thirty point six twenty five, ये आपका आंसर आ गया, ठीक है, thirty point six two five. Okay, अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देखे रखा है हमको, देखो ध्यान से, suppose we, suppose we throw a die one, अगर मान लो हमने एक डाई को फेंका, ठीक है। डाई क्या होता है आपका लूडो की गोटी, ठीक है। तो यहाँ पे देखना, अगर मैं लूडो की गोटी की बात करूँ तो उसमें क्या क्या आता है, वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा, फोर आएगा, फाइव आएगा, सिक्स नंबर आएगा। लूडो की गोटी में छः नंबर ही होते हैं ना, तो छः नंबर ही आपके आएंगे, आपको उसको वन बार ही फेंकना है, ठीक है। तो आपके सिक्स क्या हो गया आपका टोटल आउटकम, ठीक है। अब फाइंड क्या करना है, ठीक है, देखो फाइंड क्या करना है, अब हमको फाइंड करना है। देखो पहला, what is the probability of getting a number greater than four, ठीक है। तो हम पहले मान लेते हैं इवेंट ए, इवेंट ए हम किसको मान लेते हैं, a number greater than four, ठीक है। ऐसे नंबर जो फोर से बड़े हो, फोर के इक्वल नहीं, साफ साफ बोला है ग्रेटर देन फोर, मतलब फोर से बड़े होने चाहिए। तो देखो इवेंट ए, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट ए क्या होगा, फोर से बड़े कौन कौन से नंबर है, देखो यहाँ पे मेरे पास एक तो फाइव है और एक सिक्स है, ठीक है, ये दो नंबर है, तो क्या आएगा आंसर टू आएगा ऊपर और नीचे क्या आ जाएगा? सिक्स। नीचे क्या आता है टोटल आउटकम। तो आंसर कितना आ जाएगा मेरा? वन बाई थ्री। तो पहले का आंसर कितना हो गया मेरा? वन बाई थ्री, ठीक है। अब दूसरे का देखते हैं आंसर। तो दूसरा क्या देखे रखा है हमको यहाँ पे, देखो ध्यान से, पूछा है what is the probability of getting a number less than और इक्वल टू फोर। ऐसा बोला है फोर से कम और फोर के बराबर, साफ साफ लिखा है देखो यहाँ पे ध्यान से कि a number less than और इक्वल टू फोर, मतलब फोर से कम और फोर के इक्वल भी, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ इवेंट बी की, तो इवेंट बी में क्या बोल रहा है, अ नंबर लेस देन, ठीक है, less than and equal to, equal to four, मतलब फोर से कम भी होने चाहिए और फोर के बराबर। तो फोर से कम कौन कौन से, थ्री है, टू है और वन है, और फोर के बराबर ही बोला है। कितने नंबर आ गए हमारा टोटल, चार नंबर आ गए। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट बी क्या आएगा, फोर बाई सिक्स। सॉल्व करो ये कितना हो जाएगा, टू जा और ये थ्री जा, आंसर क्या आ जाएगा टू बाई थ्री, ठीक है, जिसका आंसर क्या आ जाएगा टू बाई थ्री। ओके, अब हम आगे, ओके ठीक है, तो देखो हमारा सेक्शन सी भी खत्म हो चुका है, ठीक है। हम आपको मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में सेक्शन डी के साथ, ठीक है। ओके, तब तक के लिए यहाँ पे ना देखो बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे आए होंगे, जैसे कि क्वेश्चन नंबर हम जो हमने जो स्टैटिक्स देखा था पहले वाला, वो थोड़ा आपको हार्ड लग रहा होगा, बट अगर आपको उस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं ना तो आपको थोड़ी बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है। दूसरा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है प्रैक्टिस के सिवा, और मैथ में तो आपको प्रैक्टिस करनी ही पड़ती है, ठीक है। अब, अब भले ही सब कुछ आता हो बुक के अंदर का भी, फिर भी अगर आपने प्रैक्टिस नहीं किया है ना तो कुछ क्वेश्चन ऐसे आ जाते हैं कि आपको आप सॉल्व नहीं कर पाओगे अगर आपकी प्रैक्टिस नहीं है मैथ के ऊपर तो, ठीक है। तो इसी के साथ अभी हम लोग वीडियो ख़त्म करते हैं, हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye everyone.